असम के गुहाटी से लगबग 8 किलोमिटर दूर इस्थित है देवी सती का कमख्य मंदिर इस मंदे को लेकर पईकत है प्रचलित है लेकिन एक क्यावन सक्ती पीटों में से सबसे महत्यपूर माने जाने वाला यह मंदिर रजस्वल्ला माता की वजह से जादतर ध्यान आकरशि नहीं थे एक बार राजा दक्स ने एक यग का आयोजन किया लेकिन इसमें सती के पती भगवान सेव को नहीं बुलाया सती इस पास से नराज हुई और बिना बुलाए अपने पिता के घार पहुँच गई इस बार पर राजा दक्स ने उनकारूं के पती का बहुत अपमान क और वे हवनकुंड में पूद गई इस बात का पता चुलते ही भगवान से भी येग में पहुंचे और सती का सव लेकर वहां से चले गए वह सती का सव लेकर तांडव करने लगे उन्हें रोकने के लिए भगवान विश्णु ने सुदर्शन चक्र फैका इस चक्र से सती का में नारा नाराएंड ने मंदिर बन वाया था इस मंदिर में हर साल अंबुवाची मेले का आयोजिन क्या जाता है इस मेले में देश भर के तांतरिक हिस्सा लेने आते हैं ऐसी मानत है कि इन तीन दिनों में माता सती रचसवल्ला होती है परजल कुंड में पानी की जगा रखत बहता है इन तीन दिनों के लिए मंदिर के दरवाजे बंद रहते हैं तीन दिनों के बाद बड़ी धूम धाम से इन्हें खोला जाता है। हर साल मेले के दौरान मौजूद ब्रंपुद्र नदी का पानी भी लाल हो जाता है। ऐसा माना जाता है कि ये पानी माता के रचिस्वला होने का कारण होता है। इतना ही नहीं यहां दिये जाने वाला परस इसी लाल कपड़े को इस मेले में आय भक्तों को दिया जाता है। इस परसात को अंबुवाती परशाद भी कहा जाता है। इस मंदि में कोई भी मूर्ती नहीं है। यहां सिर्फ योनी में बनी एक संतल चर्टान को फूजा जाता है। मूर्ती असात में बने एक मंदिर में नदी का पानी मंदिर में मेले में चड़ाएगे सिंदोर के कारण होता है या फिर यह रख पसुका भी होता है जिनकी यहां बली दी जाती है खैस अच्चाई जो भी है इस मंदिर के आकरशन का केंद बैसे सवल्ला रख्त की पूझा है जिसे देखने यहां हर साल बहुत लोग जाते हैं तो दोस्तों कैसी लेगी आपको हमारी वीडियो आप हुमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बता है साथी साथ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले